धनबाद नगनिगम का वाड नमबर एकेस के कई लाकों में समस्याओं की भरमार है वाड एकेस अंतरगत धनबाद बरवड़ा मुक्ष सड़क के किनारे धाया कुरंगा बस्ती में सुबस से पीने की पानी के लोगों के संगस्त को देखा जा सकता है मैं सड़क के दूसरी ओर धाया शिमला बेडा मंडल बस्ती के लगबग 100 घरों के निवासी सड़क पर गंदा और स्टैप्ली टैंक का पानी बहने की वज़े से परिशान है उसके पास तो कुछ भी करता है जिसके करण पानी हमेसा बत्रह ना भी नहीं हुआ है उनों हुआ भी था लेकिन यह डिस्पूट के करणा इढहते होगा न उधर से होगा इस संदर में 2010 में निर्वाचित पार्षित प्रखुल मंडल ने शिमला बेड़ा मंडल बस्ती की वर्तमान हालत के लिए निवर्तमान पार्षित अंदिला कुमारी को स्रिमता ठेराया पार्षित प्रखुल मंडल की माने तो वर्तमान पार्षित पैसे की उगाही कर वैसी ओजनाव को लारी जिसका लाब सिर्फ कुछ लोगों को ही मिल रहे हैं जब क्या दिकार्ष लोग उपेक्षित रह जा रहे हैं इसमें सारा दोस्त में पार्षित को देता हूं क्योंकि वह किवल पैसा लेकर काम उनको नहीं दिखाता है कि रोड कैसा है नहीं करता है आज तक परपजल नहीं दिया इस लोग वहां कभी दूश्य बड़ा का नाली का जो काम था हूं लोग निकल वाय थे प्रोसेसिंग में भी था लेकिन हम लोग का जैसी काम खत्म हुआ तो हजार पीस में तो फिर सारा चीज़ हम लोग का बंद कर दिया गिए करीब करीब लग रहा है तीन करोड कुछ सम् एक बाद जरूर है यहां पीने का पानी जिस समय आता है मैथन वाला सुबह उस समय भी थोड़ी सी इन में जागरुकता बढ़ाने की जरूरत है क्योंकि सड़कों पे पानी बहुत बहता है जो पानी का मोल इन्हें समझना होगा और ताकि जो सामने की जो बस्ती का जो हाल ह आने वाले जिनों में कहीं यहां भी लोग नजेरें अब जिरापसासन और नगर निगम जल्द से जल्द इस इलाके में इस महले में जो गंदगी का जो उपायक सबसे पहले करना होगा उसके बाद जागरुकता के ताहरत लोग पीने का पानी ना बहाएं इस पर विशेश निज लेवन भारत के लिए धर्वासे सायोगी बंटी के साथ अरुन बर्नवार